हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे बर्तन साफ़ करने के लिए आप आसानी से अपने घर पर लिक्विड बना सकते हैं। यह मार्केट के लिक्विड से भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस तरीके के लिक्विड मिलते हैं मार्केट में और इनके प्राइस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये फाइव लीटर का है। ऐसे ही काफ़ी सारे और भी आते हैं बर्तन धोने के लिए लिक्विड, जैसे कि है विम, ये भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो आज हम इसी की तरह आपको लिक्विड बनाकर दिखाएंगे। इसके लिए आपको मटेरियल चाहिए वो है ये। फर्स्ट नंबर पे है उसका नेम है सीलरी, सेकंड पे यूरिया, थर्ड पे टी एस पी, फोर्थ पे कास्टिक सोडा। चलिए अब इसे बनाते हैं। सीलरी जो होता है वो काले रंग का होता है, यूरिया आपको पास की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा, टी एस पी होता है वो दानेदार होता है। देखिए हमारे पास ये सारे मटेरियल है। सबसे पहले हम इसमें कास्टिक सोडा डालेंगे। ये हमने जो वाटर लिया है वो फाइव लीटर वाटर है। हाँ, फाइव लीटर वाटर में हमने डाल दिया है कास्टिक सोडा। इसको हमने अच्छे से मिक्स किया। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे यूरिया। ये एक पाउडर के जैसे होता है। और फिर हम इसे दोबारा अच्छे से हिलाएंगे। देखिए इसका हल्का पीला कलर आने लग गया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे, देखिए ये आपको दिखाई दे रही होगी। सबसे पहले हम इसके अंदर सीलरी ऐड कर देते हैं। देखिए लिक्विड की तरह है। जैसे ही हमने ये ऐड की तो इसका कलर वाइट हो गया। और फिर हम लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे टी एस पी। ये दानेदार होती है। ये आपको जब आप इसे देखेंगे तो आपको ये लगेगा कहीं ये सूजी है। चलिए अब इसे हम ऐड कर देते हैं इसके अंदर और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए किस तरह की दिखाई दे रही है आपको। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
देखिए ये गाढ़ा गाढ़ा हो चुका है, इसे हिलाने से पता चल रहा है और इसका लाइट येलो कलर भी आ चुका है। चलिए आप इसे घर पर एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। इससे बर्तन जो होते हैं वो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। इसकी चिकनाई भी काफ़ी अच्छी होती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लस इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें। Thank you.